दोस्तों, ये है भारत का पड़ोसी देश बांग्लादेश, जिसे किसी समय में पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। बांग्लादेश एक दक्षिण एशियाई देश है, जहाँ पर बड़ी संख्या में मुस्लिम आबादी पाई जाती है। ये विश्व स्तर पर सबसे घनी आबादी वाले देशों में से एक है, जिसकी आबादी लगभग एक लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ साठ वर्ग किलोमीटर तक फैली हुई है। बांग्लादेश की सीमाएँ कई भारतीय राज्यों जैसे असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम और पश्चिम बंगाल से लगती हैं। बांग्लादेश उन खुशकिस्मत देशों में से शामिल है जिसकी सीमा समुद्र से लगती है। माना जाता है कि दुनिया का सबसे बड़ा बीच भी बांग्लादेश में मौजूद है। आज आपको बांग्लादेश के तीन सबसे बेहतरीन बीच के बारे में बताने जा रही हूँ। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को पहली बार विजिट किया है तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलो वीडियो में बढ़ते हैं आगे। नंबर वन, लबोनी बीच। कोस बाजार इलाके में मौजूद एक बहुत ही सुंदर समुद्री तट है। ये सिर्फ कोस बाजार का ही नहीं बल्कि बांग्लादेश का भी सबसे सुंदर बीच माना जाता है। नए साल पर तो यहाँ लोग बहुत भरे होते हैं। नए साल का जश्न मनाने के लिए इस दिन को, इस बीच को सबसे पॉपुलर दिन मानते हैं। यहाँ हजारों लोग यहाँ नए साल की शुरुआत करने आते हैं। उस दिन यहाँ जगमग और म्यूजिक, डांस और पार्टी आयोजन की जाती है, जो लगातार तीन रातों तक चलती है। अगर आप लबोनी बीच पर कैंपिंग कर रहे हैं तो आप यहाँ पास में मौजूद कल्डोनी बीच और ईरानी बीच पर भी जा सकते हैं, जहाँ म्यांमार के लोग मार्केट लगाते हैं। यहाँ आपको अलग-अलग तरीके की चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। नंबर दो, सेंट मार्टिन आइलैंड। दोस्तों, और कहीं आप जाएं या ना जाएं, लेकिन सेंट मार्टिन आइलैंड पर ज़रूर जाना। ये आइलैंड बंगाल की खाड़ी में नॉर्थ ईस्टर्न भाग में मौजूद है, जो कोस बाजार के दक्षिण में नौ किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है। सेंट मार्टिन आइलैंड बीच अपने टूरिस्टों के लिए काफ़ी फेमस है। यहाँ पर हर दिन आठ शिप्स जाती हैं, जो सैलानियों को मेन लैंड से बांग्लादेश के इस आइलैंड तक ले जाती और लाती हैं। यहाँ पर आपको कई कछुए और समुद्री जीवों की प्रजातियाँ देखने को मिल जाएंगी, जो आपको दुनिया में कहीं और देखने को नहीं मिलेंगी। सरकार भी लोगों से कहती है, जो भी दिन में इस आइलैंड पर घूमने को जाता है, शाम में उसे वापस आना ही पड़ता है। नंबर तीन, क्यूकटा बीच। क्यूकटा वैसे तो एक पोस्टल सिटी का नाम है, उसी जगह के नाम से क्यूकटा बीच को भी जाना जाता है। ये पेनोरामा सी बीच लोगों को ज़्यादा पसंद आता है। ये जगह दक्षिणी बांग्लादेश का सबसे बड़ा टूरिस्ट अट्रैक्शन में से एक है। ये बीच लगभग 18 किलोमीटर लंबा और 3 किलोमीटर तक चौड़ा है। तो दोस्तों, ये थे बांग्लादेश के तीन बेहतरीन बीच। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे एक लाइक देना बिल्कुल ना भूलें।